हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, इधर मैं बहुत ही फ्रेश फ्रेश जूस की रेसिपी लेके आई हूँ। तरबूज की जूस की रेसिपी है, बहुत ही आसान है इसे घर पे बनाना। आप मार्केट से ना ला के घर पे तरबूज का जूस बना के पीजिए। तरबूज हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसका जूस बहुत अच्छा होता है डाइजेशन के लिए, हमारे हेल्थ के लिए और हमारे वेट लॉस के लिए काफ़ी कारगर साबित होता है। तो इस तरह से कट लगा के मैं अंदर का पार्ट, अंदर का जो पल्प है उसे निकाल के और ग्राइंडर जार में डाल दे रही हूँ। आप चाहें तो इसका बीज निकाल सकते हैं, बट इसका बीज बहुत फ़ायदा करता है हमारी हेल्थ के लिए, इसे खाया जा सकता है, इसलिए मैं इस बीज को नहीं निकाल रही हूँ। सभी को मैं मिक्सर जार में डाल दी हूँ। इसमें मैं डालूँगी धागे वाला जो मिश्री आता है उसको पीस के दो चम्मच डाल रही हूँ। आप मिश्री के जगह पे हनी भी यूज कर सकते हैं। अब एक नींबू का रस जाएगा, पूरा एक नींबू का रस डाल रही हूँ। उसके बाद इसमें mint लीफ डालूँगी, यानी कि पुदीने के पत्ते डालूँगी और इन सभी को डालने के बाद इसे ग्राइंड कर लूँगी। इससे मैं जूस बना लूँगी। तो ये हो गया ग्राइंड और जूस बन के हो गया रेडी। तो इसको मैं डाल दे रही हूँ इसी पार्ट में जो खोखला किया हुआ तरबूज था उसी में मैं डाल के इसमें थोड़ा सा मैं डालूँगी काला नमक और इसमें कुछ स्लाइस किए हुए नींबू डालूँगी। फिर मैं इसमें डालूँगी कुछ पुदीने के पत्ते। पुदीने के पत्ते डालने से बहुत अच्छा मिंटी फ्लेवर आता है और हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। पुदीना ठंडक देता है हमारे पेट को, तो इसलिए गर्मियों में पुदीने का आप यूज करें और इस जूस में ज़रूर यूज करें पुदीने का। तो ये फ्रेश फ्रेश जूस बन के रेडी हो गया है। बहुत ही हेल्दी जूस है, ज़रूर ट्राई करें और आप ऐसे भी इसे पी सकते हैं और चाहें तो इसे आप छान के भी पी सकते हैं। अगर आपको इसका पल्प नहीं चाहिए तो आप इसे छन्नी से छान भी सकते हैं। छानने के बाद सर्व कीजिए। मैं छन्नी से नहीं छानती हूँ, मैं ऐसे ही सर्व करती हूँ या ख़ुद पीती हूँ या घर पे किसी भी मेम्बर्स को देती हूँ, ऐसे ही देती हूँ। ये काफ़ी हेल्दी होता है। एक और तरीका है, मैं एक गिलास में आइस क्यूब्स डाल रही हूँ। तीन आइस क्यूब्स हैं। इसे डालने के बाद मैं इसमें सब्जा के बीज डालूँगी जो मैंने पहले से भिगो के रखा हुआ है। सब्जा का बीज हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है। जिसको भी डाइजेशन का प्रॉब्लम हो वो सब्जा का बीज अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। ये हमारे पेट को ठंडक देता है और हमारे वेट लॉस में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये सब्जा का बीज है जिसे तुलसी का बीज भी कहा जाता है।
तो इस तरीके से भी हम इसे सर्व कर सकते हैं। सब्जा का बीज और बर्फ़ के कुछ टुकड़े डाल के भी इस जूस को हम सर्व कर सकते हैं और काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, रिफ़्रेशिंग जूस है ये। तो इसे आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइएगा।